सीतापुर नाम के एक गाउं में रामा नाम की एक विध्वा औरत रहा करती थी वो अपने बेटे बालू और बेटी कीर्थी के साथ रहती थी जब उसके पती जिन्दा थे तब उनके मटके का धन्दा बहुत अच्छे से चलता था हर कोई उसे प्यार से बहना और दीदी कहकर बुलाया करते थे अब जबकि वो विध्वा हो चुकी थी कोई उसकी घर की तरफ देखता नहीं था और उसे बात भी नहीं किया करता था कोई उनके पास मटके खरीदने भी नहीं आता था बच्चों के साथ कोई खेलता भी नहीं था एक दिन किर्टी ने कहा मा अब तक जो हम लोगों के साथ बच्चे खेला करते थे वे अब हमारे साथ नहीं खेलते उन्होंने कहा कि उनकी माता पिता ने उन्हें बताया कि आपने कोई पाप किया है जिस कारण पापा जिन्दा नहीं रहे क्या ये सच है माँ आपने कोई पाप किया है ये बाते सुनकर रमा बहुत दुखी हुई अपने दर्द को छुपाते हुए उसने आसु बहाए रमा को समझ में नहीं आया कि क्या और कैसे कहा जाए तब किर्टी ने कहा मैंने उनसे कहा कि जहां तक मैं जानती हूँ मेरे माने कोई पाप नहीं किया फिर उन्होंने कहा कि ऐसा है तो तुम्हारी माँ बहार क्यों नहीं आती बोलो ना मा इतने में बालू ने कहा उन्होंने ये भी कहा कि तुम्हारी माँ को भला गावाले फिर क्यों डांट रहे हैं मुझे ये सुनकर बहुत बुरा लगा माँ बालू की बात सुनकर रमा अपने दुख को नहीं दबा पाई उसके आंसों सैलाब बनकर बाहर निकले अपने बच्चों को गले लगा कर फूट फूट कर रोने लगी कुछ देर बाद उसने खुट को संभाला सही कहा तुम दोनोंने मैंने औरत बनकर जैन मिलिया यही मेरी गलती है और इस गलती के सज़ा तुम दोनों भी भुगत रहे हो रमा इससे जादा अपने बच्चों से कुछ नहीं कह पाई किर्टी मा से और कुछ पोचना ही चाती थी बहुत देर हो चुकी है जाकर सोजाओ कल बात करेंगे ऐसा कहकर उसने अपने बच्चों को सुला दिया उनके पास बैठ कर वो बोलने लगी हे भगवार ये तेरा कैसा खेल है मेरे घर में अनाज खतम हुआ मेरे इस विद्वा हालत को देकर कोई मेरे पास मटका भी नहीं खरीद रहा कल से मेह और बच्चे कैसे जियेंगे माथे पर बिंदिया हाथों में चूडिया गले में मंगल सूत्र रंग बिरंगे साडियों में चो लोग मुझसे बात किया करते थे आज उन्हीं लोगों को इस बेरंग साडी ने दूर कर दिया यो दुखी होते हुए उसने रात बिता दी सुबह उठते ही कर्जदार मानिक उनके घर पर आया पैसे देने के लिए जित करने लगा बदले में उसने मटके फोट दिये मानिक यो आंगर में खड़ा होकर चिलाने लगा दहलीस पर खड़ी रंगा उससे विंती करने लगी मैं तुम्हें समय दे भी दूँ तो तुम भला पैसे दोगी कहां से बीना बिंदी के तुम बहार निकलोगी नहीं कहीं काम करोगी नहीं इस बेरंग साड़ी पहने देखकर कोई तुमसे मटका भी नहीं खरी देगा उस पर रमा ने कहां आप मुझे कुछ और समय दे दिजे मैं कुछ न कुछ कर लोटा दूँगी ठीक है ठीक है दिवाकर पर मुझे बहुत भरोसा था इसलिए तुम्हे समय दे रहा हूँ असल के साथ सूध भी देना होगा वरना ये घर मेरे नाम करना होगा समझी ऐसा कहकर मानिक वहां से चला गया रमा ने अपने बच्चों से कहा कि उन्हें मटके ले जागर गाउ में घूम घूम कर बेचना होगा तब ही हम अपने घर को बचा पाएंगे वरना वो मानिक आकर कह रहा था कि अपना घर हड़प लेगा हम बेगर हो जाएंगे सड़क पर रहना होगा तुम दोनों समझ रहे हो ना तब किर्ति ने कहा मा तुम चिंता मत करो चाहे जो भी हो जाए हम अपने घर को उसमानिक अंकल को लेने नहीं देंगे ऐसा कह कर दोनों ने एक एक टोकरी मटकों से भरी हुई उठाई और गाउ में बेचने चले गए मटके लेलो मटके एक दम मस्बूत वाले मटके कम दाम में अच्छे वाले मस्बूत मटके गर्मी के दिनों में ठंडा पानी और ठंड के दिनों में गरम पानी देने वाले मटके इस तरह दोनों गाउ में सुभह से लेकर शाम तक घुमते रहे पर उनका एक भी मटका बिका नहीं वे दोनों निराश होकर पैर के दर्ट के साथ वापस लोटे उन दोनों को धीरश देखकर खाना खिलाकर रमा ने उनको सुला दिया वो रात बीद गई अगले सुबह किर्टी ने कहा बालू हमारे मटके कोई भी खरीद नहीं रहा न क्यों न हम उस मिट्टी से साइकल, मोटर, कार बनाए जिससे शायद लोग उसे लेना चाहे तब बालू ने कहा हाँ दिदी हम उस मिट्टी से साइकल, बाइक बना कर बेचेंगे अगर लोगों को अच्छा लगा, तो धनी लोगों के लिए एरोप्लेन बनाएंगे फिर उसे बेच कर हम मानिक अंकल को पैसे देदेंगे तब कीर्टी ने कहा हाँ, तब ये घर हमारा ही रहेगा, कोई नहीं लेगा बच्चों के सुझाव को सुन, थोड़ा आश्चेर्य तो हुआ रमा को फिर भी उन्हें उसने प्रोचसाहित किया फिर बच्चों ने मिट्टी से बाइक बनानी शुरू की और घर के सामने कतार लगाई सड़क पर जा रहे लोगों ने उन बाइक को देखा और कुछ पैसे देकर पाइक खरी दी इस तरह उन्होंने पैसे मा को दिये पती के देहान के बाद पहली बारी रमा ने इतने पैसे देखे थे वो बहुत खुश हुई फिर बच्चों ने हवाई जहाज बनाना शुरू किया दिया हुआ समय खतम होने पर मानिक पैसे लेने घर आया उसने बच्चों को हवाई जहाज बनाते हुए देखा इस हवाई जहाज को बनाने की बाद मुझे दे देना मैं तुम्हारा कर्ज माफ कर देता हूँ और तुम्हारे जरूरत के पैसे भी दिया करूंगा बच्चों ने हामी भरी जिससे मानिक वहाँ से चला गया दो दिनों में हवाई जहाज बनकर तैयार हुआ मानिक ने आकर कहा कि वे अब कर्समुक्त हो गये मानिक जहाज लेकर चला गया वो ये भूल गया था कि वो मिटी का बना हुआ है पानी में या बारिश में भीग कर वो पिघल सकता है उसने जल्द बाजी में बारिश होते हुए भी हवाई जहाच उड़ाया और होना क्या था बारिश के पानी में भीग कर हवाई जहाच पिघल गया जिससे धनवान मनी पानी में डूब जाता है उसको अपने गलती का एहसास हुआ, उस दिन से वो अच्छ से रहने लगा अपनी होश्यारी और विवेक्ता से उस मानिक से घर को छुडाने के लिए मां बहुत खुशी और अपने बच्चों की सराहना करने लगी राम चंद्रपूर नाम का एक गाउं था, वहाँ पर वीरेंद्र नाम का एक धनी आदमी रहा करता था हाल ही में अपने बेटे के देहान से वो बहुत दुखी था पर उसने सोचा कि अपने बेटे की याद में वो गाउं वाले बच्चों के लिए एक स्मारक बनाएगा वहाँ पर छोटे बड़े सभी आया करते थे, उस पार्क के पहरेदारी के लिए उसने एक आदमी को रखा, ऐसे ही दिन बीत रहे थे वहाँ पर हर रोज गरीब भाई बहन आया करते थे, वे दोनों बच्चे गाउं के आखरी छोर पर रहा करते थे वहाँ आस-पास के बच्चों से उन्होंने पार्क के बारे में बात करते सुना और बड़ी आस से वहाँ पर चले गए वहाँ के मटके स्विमिंग पूल में सभी को खेलते हुए उन्होंने देखा बालू चल, हम तुरंत वहाँ पर चलते हैं ऐसा सोचकर वे दोनों भीतर जाने लगते हैं तभी पहरेदारी में खड़ा आदमी कहा जा रहे हो तब किर्ती ने कहा नादा जी, सभी स्विमिंग पूल में खेल रहे हैं ना? हम भी वहीं खेलने जा रहे हैं तब उस आदमी ने कहा तुम्हें देखकर अजीब सा लग रहा है ऐसे फटे कपड़ों में मैले कुछेले कहां से आए हो? हम गाउं के बाहर रहते हैं हमारी मा अंधी है और पापा इस दुनिया में नहीं रहे इसलिए हम भीक मांगते रहते हैं ऐसा किर्ती ने कहा उस पर पहरेदार बड़ा घुसा हुआ क्या कहा? तुम दोनों भीक मांगते हो ऐसे मलीन गंदे कपड़ों में तुम लोग स्विमिंग पूल में जाओगे और वहां का सारा पानी घर आप करोगे जाओ यहां से इस तरह जबरदस्ती गर उन दोनों बच्चों को वहां से बाहर हकाल देता है बच्चे दोनों दुखी होकर वहां से जा रहे होते हैं तब ही वहां का जमीदार यह सब होते देख लेता है क्या हुआ हनुमंद? इस तरह तुमने बच्चों को क्यूं हकाल दिया? कौन है वो? पता नहीं सेट जी कोई गरीब बच्चे हैं उनके कपड़ों से बदबू आ रही थी कच्रे की गंदी सी बदबू वो दोनों मलीन थे वो दोनों स्विमिंग पूल में उतरना चाते थे वो पानी गंदा हो सकता था इसलिए मैंने उन्हें भेज दिया तब जमिंदार ने हां कहा और वहां से भीतर चला गया वो रात बीच जाती है अगली सुबह दोनों ने सोचा कि अपने घर के आंगन में मटके के आकार का एक स्विमिंग पूल बनाएंगे पर वो इतना आसान नहीं था उन दोनों से नहीं हो पाता उन दोनों ने मिट्टी खटा की और अपने हैसियत के हिसाब से जितना बन पाता जैसा बन पाता बनाने की कोशिश कर रहे थे पर वो सही नहीं बन रहा था आखिरकार दोनों हताश हो जाते हैं लाग कोशिश करने के बाद भी हम लोग मटके के आकर का स्विमिंग पूल नहीं मना पा रहे हैं। रहने दबालू, लगता है भगवार नहीं चाते कि हम लोग इसमें खेलें। यूँ वो दोनों दुखी हो रहे थे, वो रात बीच जाती है। अगली सुबहा उन्होंने उट कर देखा तो उनकी आंगन में एक मटका पानी से भरा हुआ तयार था। स्विमिंग पूल देखकर, अरे वा, ये कहां से आया, कितना अद्बुद है। ऐसा सोचकर वे दोनों उस पानी में खेलने लगे। ये सब दूर खड़ा, जमीनदार और वो पहरेदार खशी से देख रहे थे। पहरेदार अपने मालिक से कहता है। मालिक, मेरी समझ में ये नहीं आया कि आपने ये सब क्यों किया, क्या मैं जान सकता हूँ। उस पर मालिक ने कहा। मैंने अपने बेटे की याद में ही ये पार्ग बनवाया था, पर अगर ऐसे बचे वहाँ नहीं जा पाए, तो मेरे बेटे की आत्मा को शांती नहीं मिलेगी। अब अगर मैं उन्हें वहाँ पर बुलाता भी, तो शायद वो नहीं आते, क्यूंकि हमने उन्हें बहुत अपमानित किया है। पहरेदार की बात सुन, मालिक ने कहा, तो तुम हर रोज कोई ऐसा काम करो, कि उन्हें भीक ना मांगना पड़े। तीसरे में किताबे और एक में फल रख दिये। अगली सुबह, दोनों ही बचों ने अपने आंगन में ये सारी चीज़े देखी और आश्चर रिचकित हो गये। और चोंग कर एक दूसरे से कहा, दीदी लगता है ये जादूई मतका है, भगवा नहीं शायद हमें दिया है, इसलिए अपनी जरुरतों को पूरा कर रही है, हमें जो भी चाहिए उसके इच्छा रखते हैं, ये जादूई मतका हमें वो सब देगा। ये सुन कीर्टी ने कहा, हाँ भगवा और जादूई मतके से कहा, हमारी मा की आँखे भी आजए, ऐसा कुछ कीजिए। पास में खड़ा पहरेदार ये सब सुन लेता है और मालिक को इस बारे में बता देता है। वहाँ पर जो भी हुआ था, वो विश्तार से उसने बताया मालिक ने तुरंट एक डॉक्टर को बुला कर उस औरत की जाँज करने के लिए कहा, डॉक्टर ने बच्चों की मा की जाँज गी और मालिक को बताया कि अगर कोई आंखदान करना चाहे तो वो आगे से तेख पाएगी। मालिक ने उनकी बात मानी, ऐसे ही दिन बीते, मालि तयार है फिर किरती और बालू की मा को अस्पता ले जाया गया ओप्रिशन अच्छे से हो गया कुछी दिनों के बाद उनकी मा की आंखे आ गई अपनी मा को ऐसा देखकर दोनों बच्चे बहुत खुश हुए अपनी मा को उन्होंने स्विमिंग पुल बता कर सारी बात बता द लगती है उस दिन से मालिक ने उनकी सारी इच्छाएं पूरी करते हुए उनको खुश रखकर अपने बेटे को उन बच्चों में देखते हुए खुशी से रहने लगा